हेलो गाइस, मेरे यूट्यूब चैनल डायनेमिक ट्यूटोरियल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए UP Board के Class 10 के English prose सेक्शन से second chapter A letter to God अर्थात भगवान को एक पत्र का पार्ट 2 लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, पार्ट 1 हमने आपको बता दिया है, अब पार्ट 2 आप देखिए। फ्रेंड्स, अभी तक यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लें तथा बेल आइकन को हिट करें ताकि आपको सभी वीडियोज़ मिलता रहे। तो friends, coming to the point, writer कहते हैं कि a plague of locusts would have left more than this, the hail has left nothing, this year we will have no corn. कह रहे हैं कि ए प्लेग ऑफ लोकस्ट्स यानी टिड्डियों का एक प्लेग यानी एक दल, would have left more than this, इससे ज़्यादा छोड़ देता। यानी यदि फसलों पे ओला के अपेक्षा टिड्डियों, टिड्डियों का दल आता तो वो भी कुछ छोड़, कुछ न कुछ छोड़ देता। The hail has left nothing, लेकिन ये जो ओला की वर्षा हुई है वो कुछ भी नहीं छोड़ा है। This year we will have no corn, इस साल हमारे पास कोई भी फसल नहीं होगा। That night was a sorrowful one, वह रात जो थी एक बहुत दुख भरी रात थी। All our works work for nothing, और हमने जो भी काम किया था उसके बदले में हमें कुछ नहीं मिला, अर्थात वो सब बेकार गया। There is no one who can help us, और कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं था जो हमारी सहायता कर सके। We will, we will all go hungry this year, और फिर वो कहता है कि इस साल हम सब भूखे रहेंगे। कह रहा है कि we will all go hungry this year, इस साल हम सब भूखे रह-, रहेंगे। और आगे कहता है कि but in the hearts of all who lived in the solitary house in the middle of the valley, कह रहा है बट इन द हार्ट्स, लेकिन हृदय में, ऑफ ऑल सभी व्यक्तियों के, हु लिव्ड जो रहते थे, इन द सॉलिटरी हाउस उस एकांत घर में, इन द मिडल मध्य में, ऑफ द वैली घाटी के मध्य में जो एकांत घर में जो भी व्यक्ति रहते थे उन सभी के हृदय में ये बात थी। और वो कौन सी बात थी? There was a single hope, वो एकमात्र आशा ये थी कि हेल्प फ्रॉम गॉड, यानी भगवान से सहायता की। डोंट बी सो अपसेट, इतना निराश मत हो। Even though यहाँ तक कि this seems like a total loss, यहाँ तक कि अगर पूरा जो है पूरा क्षति मालूम पड़ रहा है फिर भी जो है इतना उदास मत हो। रिमेंबर, याद रखो, no one dies of hunger, भूख से कोई नहीं मरता है। That is what they say, और वे भी जो है ऐसा ही कहते हैं, no one dies of hunger, कि भूख से कोई नहीं मरता है। अर्थात सब लोग यही कहते हैं कि भूख से कोई नहीं मरता है। और लेंचो भी अपने आप को सांत्वना देने के लिए यही बात कहा कि याद रखो कि भूख से कोई नहीं मरता है। All though all through the night, सारी रात, ऑल थ्रो यानी पूरी रात जो है उस रात में यानी सारी रात लेंचो थाट, लेंचो यही सोचता रहा, only of his one hope, एकमात्र अपनी आशा के बारे में, द हेल्प ऑफ गॉड, और वो क्या आशा थी, भगवान की सहायता के। हुज आइज, जिसकी आंखें, as he had been instructed, यहाँ पैसिव वॉइस में है, जैसे कि ही हैड बीन इंस्ट्रक्टेड, जैसे उसको जो है आदेश दे दिया गया हो, यानी निर्देशित कर दिया गया हो कि सी एवरीथिंग, सब कुछ जो है देख रहा, even what is deep in one's conscience, यहाँ तक कि एक व्यक्ति के हृदय के गहराई में जो कुछ भी है उसको जो है देख रहा था। कह रहा है Lencho was an ox of a man, Lencho एक आदमी के बैल के समान था, यानी लेंचो बैल के समान था। जैसे कोई आदमी जो है बैल रखता है काम के लिए, वैसे लेंचो भी जो है एक बैल के समान था। Working like an animal in the fields, जो खेतों में जानवरों के समान काम करता था, यानी बहुत मेहनती आदमी था। But still he knew how to write, लेकिन फिर भी वो जो है लिखना जानता था, यानी उसको पता था कि कैसे लिखा जाता है। द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को, एट डे ब्रेक, दिन में, दिन के समय, ही बिगन टू राइट, वह लिखना शुरू किया, लेटर, एक खत को, which he himself would carry, जिसे वह स्वयं लेकर के जाएगा, टू टाउन, शहर को, and place in the mail, और फिर उसको पोस्ट ऑफिस में यानी मेल बॉक्स में उसको जो है प्लेस कर देगा, डाल देगा। It was nothing less than A letter to God, आगे कर रहा है कि it was nothing less than A letter to God, यानी यह जो है भगवान के नाम पत्र से कुछ भी कम नहीं था, यानी यह जो है भगवान के नाम का पत्र था। आगे जो है आगे देखिए, गॉड, हे भगवान, ही रोट, उसने लिखना शुरू किया कि हे भगवान, if you don't help me, यदि आप मेरी सहायता नहीं करते हो, my family and I will go hungry this year, तो मैं और मेरा परिवार इस साल भूखे मर जाएगा। I need a hungry hundred pesos in order to sow my field, मुझे आवश्यकता है ए हंड्रेड पीसोज, एक सौ पैसे, पैसे की, in order to sow my field, अपने खेतों को जो है बोने के लिए, दोबारा जो है बुआई करने के लिए एक सौ पैसे की ज़रूरत है। अगेन दोबारा मतलब बुआई करने के लिए, and to live until the crop comes, और उसी पैसे में से जीवित रहने के लिए, अनटिल तब तक जब तक कि क्रॉप कम्स, यानी वो जो खेत में बोएगा वो फसल वापस ना आ जाए, यानी फसल फिर कट के तैयार ना हो जाए, तब तक खाने के लिए और खेत को दोबारा बोने के लिए उसे सौ पैसे की ज़रूरत है। बिकॉज द हेल स्ट्रम, क्योंकि वह जो है ओलावृष्टि, यहाँ जो है और कुछ लिखा होगा आगे जो है देखिए, ही रोट, उसने लिखा, टू गॉड यानी भगवान, ऑन द इन्वेलप, लिफाफे के ऊपर, यानी खत को लिख करके और लिफाफे के अंदर डाल दिया और लिफाफे के ऊपर लिखा to God. Put the letter inside and still troubled, और खत को जो है उस लिफाफे के अंदर डाला, एंड स्टिल ट्रबल्ड, और अभी भी वो परेशान था। वेंट टू टाउन, शहर को गया, यानी परेशान था फिर भी जो है शहर को गया वो। At the post office, post office में गया। He placed a stamp on the letter, और उस खत के ऊपर जो है एक स्टाम्प पेपर जो स्टाम्प जो है लगाया, यानी एक स्टाम्प आता है जो इन्वेलप के ऊपर लगाया जाता है, वो स्टाम्प जो है उस इन्वेलप के ऊपर चिपकाया। And dropped it into the mail box, और उसको जो है मेल बॉक्स में डाल दिया। वन ऑफ द एम्प्लॉय, एक कर्मचारी, हु वाज ए पोस्टमैन, जो डाकिया था, and also helped the post office, और पोस्ट ऑफिस का सहायता भी करता था, यानी पोस्ट ऑफिस में सहायक का भी काम करता था। वेंट टू हिज बॉस, अपने सीनियर बॉस के पास गया। लॉफिंग हार्टली, और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। एंड शोवेड हिम, और उसको दिखाया, द लेटर टू गॉड, यानी भगवान के नाम के पत्र को अपने बॉस को दिखाया और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। नेवर इन हिज कैरियर, यानी पूरे अपने जीवन में, कभी नहीं एज ए पोस्टमैन, यानी एक डाकिया के रूप में अपने पूरे जीवन में उन्होंने कभी नहीं had he so known the address, इस प्रकार के पता को वह कभी जो है नहीं सुना था, नहीं जानता था। ऐसे पता जो है, ऐसा एड्रेस वो कभी नहीं उसके सामने आया था। The post master जो है वो, वो डाकिया जो था, ए फैट, उसका जो सीनियर था वो मोटा आदमी था, एमेबल फेलो, और जो है बहुत यानी मित्रवत व्यवहार वाला जो है साथी था। Also broke on out laughing, वो भी जो है बहुत तेज हंसने लगा, उसकी भी हंसी छूट गई। बट ऑलमोस्ट इमीडिएटली, लेकिन लगभग तुरंत, ही टर्न सीरियस, वह बहुत गंभीर हो गया। And tapping the letter on his desk, और अपने डेस्क पर जो है उस लेटर को जो है ठकठकाते हुए कमेंटेड, कहा, क्या कहा आइए देखते हैं। वो जो है पोस्टमास्टर कहा, व्हाट फैथ, कितना विश्वास है। I wish, मुझे इच्छा है, I had the faith of the man who wrote this letter, मुझे उस व्यक्ति के विश्वास को रखना चाहिए जिन्होंने इस खत को लिखा है। यानी उस व्यक्ति का जितना विश्वास भगवान में है, उस विश्वास को भगवान में बनाए रखने के लिए हमें कुछ न कुछ करना चाहिए। Starting up a correspondence with God, और इसके लिए उस भगवान के तरफ से, भगवान के तरफ से क्रॉस-, क्रॉस्पोंडेंस करना चाहिए, यानी पत्रचारिता करनी चाहिए, पत्राचार करना चाहिए उस किसान से। करा सो, और इसलिए in order to shake his writer's faith in God, और वह जो है लेखक के विश्वास को, जो भगवान में जो विश्वास था वो हिलने न पाए, झुकने न पाए, इस विश्वास को बनाए रखने के लिए the postmaster came up with an idea. Postmaster के दिमाग में एक जो है विचार आया, आंसर द लेटर, और वो विचार क्या था कि इस खत को जवाब दिया जाए। But when he opened it, लेकिन जब उन्होंने इसे खोला, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill. तो उसे पता चला कि उस खत के उत्तर देने से भी ज़्यादा समथिंग मोर देन गुडविल, यानी जो खुश खुशमिजाजी कहने का जो चीज़ था, यानी भगवान से जो पत्राचार करने के समय वो हाल चाल पूछने वाला था, उससे भी ज़्यादा ज़रूरी कुछ चीज़ और था उसको।
इंक एंड पेपर, और जो है स्याही और पत्र जो स्याही और कागज़ के अलावा कुछ जो है और चीज़ की उसको ज़रूरत थी। कह रहा है but he stuck his resolution, लेकिन वो जो है अपना धारणा जो है रिसोल्यूशन जो है यानी निश्चितता अपने बनाए रखा, प्रस्ताव अपना बनाए रखा। He ask for money from his employees, और उसने क्या किया, अपने कर्मचारियों से जो है रुपये मांगा, रुपये जो है इकट्ठा करना शुरू कर दिया। He himself gave part of his salary, उन्होंने स्वयं अपने तनख्वाह का कुछ हिस्सा दिया। And several friend of his were, और जो भी उनके मित्र थे, जो उनके साथ काम करने वाले थे या फिर मित्र थे, were obliged to give something for an act of charity, जो लोग दान के रूप में कुछ चीज़ देना जो है पसंद करते थे, ऑब्लाइज करते थे, वो उन लोगों से भी वो पैसा जो है इकट्ठा किया। It was impossible for him to gather together the hundred pieces, यह उसके लिए जो असंभव था कि वो जो है एक बार में जो है सौ पीसे इकट्ठा, सौ पैसे जो है इकट्ठा कर ले। So he was able to send the farmer only a little more than half, इसलिए वो जो है मोर देन हाफ यानी जितना वो मांगा था वो उसमें जो है उसके आधे से ज़्यादा ही वह भेजने में जो है एबल यानी योग्य हो सका, सक्षम हो सका। करा ही पुट द मनी, उन्होंने जो है रुपये को रखा इन एन इनवेलप, एक लिफाफे में, एड्रेस टू लेंचो, और फिर लेंचो का एड्रेस लिख दिया, and with them a letter containing, और फिर उसके साथ जो है एक ख़त भी लिख दिया, only a single word as a signature, और सिर्फ उस लेटर में क्या लिखा, एक सिंगल वर्ड लिखा हस्ताक्षर के रूप में, और क्या लिखा, गॉड यानी भगवान। यानी वो जो है पैसा अपने दोस्तों के पास इकट्ठा करके और एक लिफाफे में रख दिया और एक उसमें लेटर लिख करके डाल दिया और उसमें सिर्फ गॉड लिख करके डाला उस लेटर में। करा द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को Lencho came a bit earlier, थोड़ा जल्दी ही आ गया, देन यूजुअल, अक्सर जिस समय पे आता था उससे थोड़ा जल्दी आ गया। टू आस्क, यह पूछने के लिए, if there was a letter for him, कि क्या उसके नाम का कोई ख़त है। यानी रोज़ाना वो जो है पूछने आया करता था पोस्ट ऑफिस में कि उसके नाम से कोई ख़त आया है कि नहीं, लेकिन अगले संडे को वो थोड़ा जल्दी ही आ गया। It was the postman himself who handed the letter to him, यह जो है पोस्टमास्टर स्वयं था जो एक खत जो है उसके हाथ में दिया। वाइल द पोस्टमास्टर जो है experience experiencing the contentment of a man who has perform good deed, और उस समय जो है एक संतुष्टि का अनुभव जो है उसको हो रहा था, एक्सपीरियंस हो रहा था यानी अनुभव हो रहा था। पोस्टमास्टर को एक जो है संतुष्टि का अनुभव हो रहा था कि उन्होंने who has perform good deed, जो कुछ अच्छा किया है उन्होंने उसको जो है यह जब खत उस लेंचो के हाथ में दे रहा था तो पोस्टमास्टर को जो है संतुष्टि का अनुभव हो रहा था कि उन्होंने अपने जीवन में कुछ अच्छा किया है। Looked on from the doorway of his office, और उस समय जो है वो अपने ऑफिस के दरवाजे पे खड़ा होकर के सिर्फ देखते रहा। लेंचो सोवेड, आइए देखते हैं इसके आगे कह रहा है Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. कह रहा है Lencho showed not slightest surprise, किसी तरह का आश्चर्य जो है नहीं किया, यानी ले-, लेंचो के चेहरे पे किसी तरह का आश्चर्य नहीं हुआ। सोवेड यानी देखते, देख करके, द मनी यानी रुपये को देख करके, यानी जब लेंचो के हाथ में उस खत को दिया गया तो लेंचो जो है उसमें रुपया को देख करके थोड़ा सा भी जो है आश्चर्य नहीं किया। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, वो तो उसका जो है कॉन्फिडेंस था, वो जो है उसका बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस था, भगवान के ऊपर विश्वास था, आत्मविश्वास था उसका कि भगवान में वो बहुत बड़ा विश्वास करता था। बट ही बीकेम एंग्री, लेकिन वो जल्दी ही नाराज़ हो गया। When he counted the money, जब वो रुपये को काउंट किया, गिना, तो नाराज़ हो गया। Good God could not have made a mistake, और कहा कि भगवान स्वयं कोई जो है गलती नहीं कर सकता। Nor could he have denied Lencho what he had requested, और ना ही वो लेंचो को मना कर सकता है जो कुछ भी लेंचो उसके दो-, उससे मांगा है। यानी वो जब उसके हाथ में जब लेटर दिया गया रुपये वाला, तो वो जो है थोड़ा सा भी सरप्राइज नहीं किया, क्योंकि उसका जो है बहुत बड़ा विश्वास था, आत्मविश्वास था भगवान में। और कह रहा है कि वो जो है जब रुपये को गिना तो बहुत जल्दी ही नाराज़ हो गया, क्योंकि वो जो है उससे सौ पीसे मांगा था और उसमें सिर्फ सत्तर पीसे ही आए थे। इसलिए वो कहा कि भगवान खुद कोई गलती नहीं कर सकता है और ना ही हमने जो कुछ भी उनसे मांगा है उसको देने से इनकार कर सकते हैं। आगे देखिए कह रहा है immediately Lencho went up to the window, तुरंत जो है लेंचो खिड़की के पास गया। To ask for paper and ink, और फिर जो है एक पेपर और एक और जो है स्याही मांगा।
यानी लिखने के लिए कलम मांगा। On the public writing table, और फिर जो है सार्वजनिक जो है लिखने वाला टेबल पे बैठ गया। ही स्टार्टेड टू राइट, और उसने खत लिखना शुरू कर दिया। With much wrinkling of his brow, और आँख की भौहें जो है सिकुड़ाते हुए बहुत ज़्यादा। Caused by the effort he had to make to express his idea, क्योंकि जो है वो क्यों जो है उसकी भौहें सिकुड़ रही थी, क्योंकि जो है अपने विचार को उस खत में जो है एक्सप्रेस कर रहा था, वर्णन कर रहा था, और वो भी जो है बड़ी मुश्किल से। When he finished, जब वह खत लिख करके पूरा किया, he went to the window, तो वो खिड़की के पास गया, टू बाई ए स्टाम्प, और एक जो है स्टाम्प खरीदा, विथ विच ही लाइक्ड, जिसको उसने चाटा, यानी जीभ पे रख के उसके जो है उसमें जो है ए, लसलसा पदार्थ जीभ से जो है लगाया। एंड then, और फिर अफिक्स टू द इन्वेलप, और उसको जो है लिफाफे पे जो है अफिक्स मैंने चिपका दिया। With a blow of his fist, और उस चिपकाने के बाद उसके जो उस पर क्या किया, अपना मुट्ठी बांध करके उस पर जो है ब्लो यानी प्रहार किया, यानी मुट्ठी से ऐसे करके थपथपा दिया। आगे कह रहा है the moment that the letter fell into the mail box the postmaster went to open it, it said, और उसी क्षण जब वो लेटर को लेट मेल बॉक्स में डाला, उसी क्षण पोस्टमास्टर तुरंत गया और उस खत को जो है निकाला उसमें से, और उसमें पढ़ा लिखा लिखा था वो पढ़ा। It said, वो कहा कि गॉड, उसमें क्या लिखा था लेंचो कि भगवान, of the money that I asked for, जो कुछ भी रुपया मैंने आपसे मांगा था, ओनली सेवेंटी पीसोज रीच्ड मी, सिर्फ उसमें से सत्तर पैसे ही मेरे पास पहुँचे। सेंड मी द रेस्ट, बाकी के पैसे भी मेरे लिए भेज दीजिए। Since I need it very much, क्योंकि इन पैसों के मुझे बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। But don't send it too much to me through the mail, लेकिन डाक के माध्यम से इसे मेरे पास मत भेजिएगा। बिकॉज, क्योंकि द पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़, क्योंकि उस पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉय मीन्स कर्मचारी जो है, are a bunch of crooks, वो जो है बेईमानों का एक झुंड है, यानी पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी जो हैं वो बेईमानों के झुंड के तौर पे हैं। और ला, लास्ट में अपना जो है दस्तखत किया था लेंचो। और इस तरह से आप लोगों ने देखा कि लेंचो का भगवान में कितना विश्वास था कि उस ऑफिस के कर्मचारी जो अपने सैलरी से पैसा इकट्ठा करके दिए थे, उन लोगों को भी जो है उसको लगा कि जो ये लोग हमारे पैसे में से जो है चुरा लिए हैं, और इसीलिए उन्होंने उन, उ, उस लेंचो ने उन कर्मचारियों को जो है बंच ऑफ क्रुक्स यानी बेईमानों का झुंड कह करके जो है बेईमानों का समूह करके संबोधित किया। तो दोस्तों आगे हमारे जो है वीडियो दे-, देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें। Thank you.